नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना कोर्स BLI 221। हम लोग स्टार्ट करेंगे BLI 221 से, जिसकी हम लोग पहली बुक आज स्टार्ट करने वाले हैं, बुक नंबर 1, जिसका टाइटल है library information in social perspective. Friends, आज हम लोग first chapter first book start कर रहे हैं। ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे अपनी लास्ट बुक जो हमारी 229 की है रहेगी उसके तक। और फर्स्ट बुक का पहला यूनिट आज स्टार्ट कर रहे हैं लैब, जिसका टाइटल है library information and knowledge based society. Okay friends, अगर आप इस बुक का स्ट्रक्चर देखेंगे, इस यूनिट का स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा या हम लोग को पढ़ना है इसमें Modern Society, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा Information Society और नेक्स्ट रहेगा Knowledge Society. सो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक से, जिसका टाइटल है Modern Society. फ्रेंड्स, आज आप लोग जानते हैं या हम लोग समझते हैं जो जिस सोसाइटी में आज हम लोग रह रहे हैं, जिस एरा में हम लोग रह रहे हैं, वो हमारी है Modern Society. Modern Society के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं सोसाइटीज़ के, मॉडर्न सोसाइटीज़ को, जिनको हम लोग कंसीडर कर सकते हैं कि ये Modern Society है। अगर हमें कुछ ऐसे कैरेक्टर्स मिलते हैं, जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, आज से सौ साल पहले की जो हमारा समाज था, सोसाइटी थी, उसको हम लोग एग्रीरियन सोसाइटीज़ कहते थे। मतलब उस सोसाइटी में जो भी बेसिक एक्टिविटीज़ होती थी वो एग्रीकल्चर को बेस्ड बनाकर होती थी, या हम लोग जितनी भी एक्टिविटीज़ करते थे उसका जो आधार होता था, उसका जो बेस होता था, वो होती थी एग्रीकल्चर। इसलिए उस सोसाइटी को हमने एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ कहा था। और आज से पचास साल पहले की सोसाइटीज़ देखें तो वहाँ की जो सोसाइटीज़ हुआ करती थी वो बेस्ड थी इंडस्ट्रीज़ पे, इसलिए उसका नाम दिया हमने इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़। लेकिन प्रेजेंट टाइम में जो हमारे पास सोसाइटीज़ हैं उसका जो बेस है वो है Information. यहाँ पे जिस सोसाइटी के पास है, जिस मेंबर के पास ज़्यादा Information है, जिस कंपनी के पास ज़्यादा Information है, जिस गवर्नमेंट के पास ज़्यादा Information है, वो उतनी ही ज़्यादा मॉडर्नाइज्ड है या उसके पास उतनी ही ज़्यादा कैपेबिलिटी है अपने आप को अच्छे से परफॉर्म करने के लिए। सो Modern Society ऐसी सोसाइटी कहेंगे जहाँ पे हम Information को बेस मानते हैं, या ऐसी सोसाइटी जिनमें जहाँ के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा Information, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गैदर करने की रिक्वायरमेंट है या ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज एक्वायर करने की ज़रूरत है। ऐसी सोसाइटीज़ हम लोग कहते हैं मॉडर्न सोसाइटीज़। इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जो हमारी मॉडर्न सोसाइटीज़ हैं उनमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जैसे कि पहले की सोसाइटीज़ में हम लोग बहुत अपने आप को बहुत लिमिटेड रखते थे नॉलेज के बेसिस पे, नॉलेज पर्सपेक्टिव पे। हमारे पास बहुत ज़्यादा Information, बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होती थी। हमारे पास कुछ जोग्राफिकल हमारे पास लिमिटेशंस थी, हमारे पास टाइम्स की लिमिटेशंस थी। बट आपको पता है आज की सोसाइटीज़ में न कोई जोग्राफिकल बाउंड्री रह चुकी है हमारे पास, न कोई टाइम का बाउंडेशन है। हम हम जब भी चाहें, जिस प्लेस से चाहें वहाँ से Information गैदर कर सकते हैं या वहाँ से Information हम लोग ले सकते हैं। सो, ऐसी सोसाइटीज़ जहाँ पे Information बेस्ड हो, जो Information के पिलर्स पे टिकी हो, वो सोसाइटीज़ कहलाती है Information Society या Modern Society. अगर आप लोग इस चैप्टर को पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पे अगर आप पढ़ने जाएंगे तो देखेंगे आपको कि आजकल के टाइम में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का रोल बढ़ा है, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस का रोल बढ़ा है, ठीक है। स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में लोग आज ज़्यादा इन्वॉल्व हैं और ज़्यादा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करने की, ज़्यादा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की प्रोसेसिंग में लगे हुए हैं। तो कुछ अगर आपको इस तरह के Characteristics दिखते हैं किसी भी सोसाइटी में तो आप उसको कंसीडर कर सकते हैं Modern Society. अगर आप लोग इस यूनिट को पढ़ेंगे, इस टॉपिक को जो हमारा है 1.2 modern societies and some characteristics, तो आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है 1.2.1 role of library in society. तो हमारे जो लाइब्रेरियंस हैं या जो Library है, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, जो रिसोर्स इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका क्या रोल है आज की इस Modern Society में। ऑब्वियसली जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको बताया अभी कि हमारी जो Modern Society है वो बेस्ड है Information पे, नॉलेज पे। अगर Information अच्छी रहेगी, नॉलेज अच्छी रहेगी तो आपकी सोसाइटी भी ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्न बनेगी। तो ऐसे में लाइब्रेरियंस जो रिसोर्स रिसोर्स प्रोड्यूसर्स हैं, जो जो रिसोर्स को, जो Information को प्रोड्यूस करते हैं, उसको गैदर करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं, उनका रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसमें सबसे टॉप मोस्ट में होते हैं लाइब्रेरियंस। तो ऑब्वियस सी बात है, लाइब्रेरियंस का बहुत बड़ा रोल है किसी भी सोसाइटी को Modern Society में कन्वर्ट करने का। जैसे लाइब्रेरियंस कलेक्ट करते हैं क्या, इंफॉर्मेशंस, नॉलेज को, बहुत सारी Information, बहुत सारी बुक्स, बहुत सारे रिसोर्स जो नॉलेज बेस्ड होते हैं उनको हम लोग कलेक्शन करते हैं, उनकी कलेक्शन होती है। रिसोर्स को शेयर करना, रिसोर्स मैंने कलेक्ट कर लिया है, रिसोर्स को कलेक्ट करने के बाद रिसोर्स को शेयर करना, वो भी एक सेकेंड रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है हमारी, हमारे लाइब्रेरियंस की। सो लाइब्रेरियंस एक बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे हैं आज अपने इस सोसाइटीज़ को मॉडर्न बनाने में। ये कुछ रेल रोल्स इनके पॉइंट टू पॉइंट दिए हैं, आप इनको यहाँ पे पढ़िए। लाइब्रेरियंस का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल सोसाइटी में आता है कि ऐसे लोगों के साथ वो कनेक्ट करते हैं, या मैं कहूँ कि वो ब्रिज का काम करते हैं। आपके पास जो नॉलेज है, नॉलेज और एक पर्सन, और एक ऐसा नॉलेज, एक ऐसी ऐसा पर्सन जिसको नॉलेज चाहिए और नॉलेज कहीं पे है। जैसे मैं कहूँ कि Libraries में बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज हैं, बहुत अच्छी अच्छी किताबें हैं, और एक पर्सन है जिसको वो नॉलेज चाहिए, तो उनके बीच में रहकर वो ब्रिज का काम करता है। मतलब Information कहीं पे प्रोसेस्ड है, गैदर्ड है, और जिस पर्सन को वो Information या नॉलेज चाहिए उसके बीच में एक ब्रिज का काम करता है लाइब्रेरियन। ये इसका एक इम्पॉर्टेंट रोल बनता है Modern Societies के एरा में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक रहेगा, information and its impact on society. हमारे पास जो Information है उसका इम्पैक्ट क्या हुआ है हमारी सोसाइटीज़ में। नो डाउट कि पहले जैसे मैंने आपको बताया हमारी सोसाइटी एग्रीयन सोसाइटीज़ हुआ करती थी, वहाँ पे नॉलेज और ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती थी। उस समय के लोग बहुत ज़्यादा बस एक्टिविटीज़ में थे कि किसान और जो भी मैक्सिमम लोग थे वो अनाज को प्रोड्यूस करें और उसको स्टोर करके गैदर करके अपने पास रखें, सो that कि वो लाइफ आने वाले जो एक साल हैं उसको वो कंज्यूम कर सकें। लेकिन आज की सोसाइटीज़ में हमारे पास जो पिलर है, हमारा जो Modern Society का पिलर है वो है Information. तो हमारे पास जो Information का इम्पैक्ट हुआ है सोसाइटी में उसको समझना या उसको जानना बहुत ज़रूरी है। मैंने अभी बताया एग्रीकल्चर सोसाइटी, एग्रीरियन सोसाइटी, उसके बाद आई थी इंडस्ट्रियल सोसाइटी और आज हमारे पास है Modern Society. तो Information का बहुत बड़ा बहुत बड़ा रोल है Modern सोसाइटीज़ को प्रोड्यूस करने में। और जब से हमारे पास आईसीटी, Information कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ आई हैं, उस समय से हमारे पास रोल, हमारा रोल Information का और ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ है। आप पेज नंबर नाइन में देखेंगे जो सेकंड पैराग्राफ है, वहाँ पे आपको ये चीज़ें Information मिलेंगी कि कैसे हमने एग्रीरियन सोसाइटी से Modern सोसाइटीज़ में ट्रांसफॉर्मेशन किया on the basis of information, knowledge और स्किल पे। ओके, Knowledge सोसाइटीज़ आज का जानते हैं। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है Information Society. Information Society यहाँ पे भी जो बात आती है वो है Information. इसका जो पिलर है, जो इस सोसाइटी का पिलर है वो भी यहीं पे Information है। और Information क्योंकि जानते हैं आज हम एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में हैं, ऐसा वर्ल्ड जो सभी तरह से कनेक्टेड है, वो जोग्राफिकल एरिया से कनेक्टेड है। आज हमें अगर अमेरिका जाना हो, अगर आज से हम सौ साल पहले सोचते कि मैं एक बार अमेरिका का टूर करके आऊँ तो मुझे बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस लगता। बट अगर आज मैं अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया किसी भी कॉन्टिनेंट में ट्रैवल करना चाहूँ, मेरे लिए बहुत ईजी है। तो जोग्राफिकल बाउंड्रीज़ हमने ख़त्म की। टाइम बाउंडेशंस हमारे पास पहले लिमिटेड टाइम्स होते थे या बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस हुआ करता था, कहीं से भी Information लेना, उसको कलेक्ट करना, प्रोसेस करना, फिर जो उस उस Information के रिक्वायर्ड पर्सनस हैं उन तक वो Information पहुंचाना। बट आज के एरा में हम जानते हैं ये चीज़ें बहुत ज़्यादा सिंपल हो चुकी हैं। सो, हम लोग हम लोग जो ग्लोबलाइज्ड विलेज में हैं, टेक्निकल एरा में रह रहे हैं, हमारे पास Information कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ हैं। आज एक Information अमेरिका से यहाँ तक आने में बस फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स का टाइम लगता है, ठीक है। हमारे पास नॉलेज है, आज की हमारी सोसाइटीज़ नॉलेज मांगती है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा Information चाहिए। गूगल्स हैं, आपको कुछ भी पूछना हो, कुछ भी जानना हो, हमारे पास गूगल्स है, हमारे पास सीरी है, हमारे पास विकीपीडिया है। हम लोग यहाँ से चीज़ें बहुत आसानी से गैदर कर सकते हैं। तो जो हमारी Information सोसाइटीज़ होती हैं वो इन बेसिस पे या इन पिलर्स पे बेस्ड रहती है। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास information society evaluation of the concept. Okay, evaluation society का इवैल्यूएशन मैंने अभी फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, एग्रीकल्चर सोसाइटी से लेकर कहाँ तक, Modern Society तक जाना। तो पहले इवैल्यूएशन देखेंगे, पहले हमारे पास एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी या सोसाइटी, उसके बाद इंडस्ट्रियल सोसाइटी और उसके बाद Modern Society. तो हमने जो ये इवैल्यूएशन किया है, है ना, एग्री एग्रीकल्चर सोसाइटी से लेकर Modern Society तक, उसी को हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे या इसको हम लोग जब आप पैराग्राफ पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हमारा इवैल्यूएशन कैसे हुआ एग्रीकल्चर सोसाइटी से लेकर Modern Society और Modern Society से सॉरी एग्रीकल्चर सोसाइटी से लेकर मॉडर्न, जिसके बीच में था इंडस्ट्रियल।
नेक्स्ट टॉपिक है meaning and definition of information society. तो ऑब्वियस सी बात है, ऐसी सोसाइटी जो किस में लगी हो, इंफॉर्मेशन को क्रिएट करने में लगी हो, इंफॉर्मेशन को गैदर करने में लगी हो, उसको स्टोर करने में लगी हो, फिर उस स्टोर्ड इंफॉर्मेशन को डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव को ले पर्सपेक्टिव से उसको प्रोसेस करती हो और उस प्रोसेस्ड इंफॉर्मेशन को डिस्ट्रीब्यूट करती हो, ऐसी सोसाइटी जहाँ पे ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आपको मिलते हैं। कौन-कौन से? क्रिएटिंग मतलब information creating, information gathering, information storage, information process और इंफॉर्मेशन डिस्ट्रीब्यूशन। अगर ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपको कहीं भी मिले तो वो बन जाती है Information society. पेज नंबर 11 में आपके पास जो सेकंड पैराग्राफ दिया हुआ है वो आपकी इस इंफॉर्मेशन के डेफिनेशन के लिए बहुत सूटेबल है। हमारे पास एक अच्छी डेफिनेशन और है जो आ, हमारे आ, मार्टिन जेम्स, जिनका डेट ऑफ बर्थ 1978 थी, पेज नंबर 11 में लास्ट पैराग्राफ में दिया है। इन्होंने भी बहुत अच्छे से बताया है कि कौन कौन से सोसाइटीज़ को हम लोग इंफॉर्मेटिव सोसाइटीज़ कह सकते हैं। वही जहाँ पे अच्छे से इंफॉर्मेशन को गैदर किया जाता हो, जहाँ पे लोगों को ज्ञान की भूख हो, नॉलेज की भूख हो कि मुझे ये चीज़ जाननी है, ये चीज़ समझनी है, ये चीज़ ऐसे क्यों होती है ना, वाई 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 हुम हु हु, ये सब चीज़ें जिसके पास हैं या जो ये चीज़ें जानने की कोशिश करता है उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं नॉलेज Information सोसाइटीज़ के फीचर्स के बारे में। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है factor determining the arrival of information societies. कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो डिटरमाइन करते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें Information सोसाइटीज़ को गैदर करेंगी। जैसे डाटा का एक्सप्लोइटेशंस, मतलब कि इस समय आज हमारे पास अरबों खरबों के अमाउंट में डाटा स्टोर है। फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है। आप जानते होंगे इन लोग की जो डाटा बेस्ड होता है, इनका जो डाटा सर्वर होता है वो इतने जाइंट, इतने बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, इतने बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस में ये लोग अपने इन्फॉर्मेशन को गैदर करते हैं। मतलब हमारे पास आज डाटा की कोई कमी नहीं है, बहुत बड़े लेवल पे हमारे पास इंफॉर्मेशन स्टोर है। जैसे कि हमारी गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था आधार। आधार का जो डाटा बेस्ड है वो हमारी कंपनी जो आधार है वो बना के रखती है। तो इतने इतने हमारे इंडिया में 135 करोड़ का डाटा कहीं ना कहीं स्टोर है। तो जब बहुत सारे डाटा आपके पास कहीं पे आने लग जाएं तो वो आप समझिएगा कि हम लोग एक Information सोसाइटीज़ के आ, की तरफ जा रहे हैं। साइंस बेस्ड, कंप्यूटराइज्ड, ठीक है। अगर आज हम लोग का साइंटिफिक टेम्पर बहुत बढ़ गया है, है ना, हम लोग जो भी चीज़ें होती हैं पहले वो साइंटिफिक दृष्टिकोण से जानने की या समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास कंप्यूटर्स आ चुके हैं, मोबाइल्स आ चुके हैं, स्मार्टफोन्स आ चुके हैं, जिनसे हम लोग डाटा ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं और इनसे ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन गैदर करने की या प्रोसेस करने की बात कर रहे हैं।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक है different perspective of information societies. Information societies के बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट इसके पर्सपेक्टिव हैं, जिसमें पहला है टेक्निकल पर्सपेक्टिव। ऑब्वियस सी बात है, जितनी ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें हमारी होंगी हम उतनी ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव सोसाइटी की तरफ बढ़ेंगे या उतनी ही ज़्यादा हमारी सोसाइटीज़ मॉडर्न होगी। मतलब टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग हमारी सोसाइटीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्नाइज करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाएगा। नेक्स्ट है इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव। ऑब्वियस सी बात है, अगर हमारे पास इंफॉर्मेशन बहुत कम समय में बहुत कम रिसोर्स यूज़ करके हमें इंफॉर्मेशन मिल जाए तो वो ऐसी सोसाइटीज़ को या ऐसे इंफॉर्मेशंस को हम लोग इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से बहुत चीपर मानेंगे। मतलब आज हमें एक इन्फॉर्मेशन लेने के लिए कितना टाइम कंज्यूम करना पड़ रहा है, कितना ज़्यादा रिसोर्स इस्तेमाल करना पड़ रहा है, वो कहलाता है इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव। ऑक्यूपेशनल पर्सपेक्टिव, आज हम लोग देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऑक्यूपेशंस, जो उनका ऑक्यूपेशंस है, जो वो रोज़गार करना चाहते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज या नॉलेज गैदरिंग में, नॉलेज के प्रोसेसिंग में, नॉलेज के कलेक्शन में, नॉलेज के डिस्ट्रीब्यूशन में करना चाह रहे हैं। तो इसका जो ऑक्यूपेशनल पर्सपेक्टिव है ये कहलाता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को गैदर्ड, प्रोसेस, डिस्ट्रीब्यूट, है ना, इन सब चीज़ों को करने में लगाएं तो वो आपका इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव बनेगा। कल्चरल पर्सपेक्टिव, सोसाइटीज़ में आजकल हमारे न्यू कल्चर्स डेवलप हो रहे हैं या हम लोग कहते हैं मॉडर्न कल्चर डेवलप हो रहे हैं। तो मॉडर्न कल्चर का जो मैं पिलर मानूंगा, जो बेस मानूंगा, वो मॉडर्न कल्चराइजेशन कहाँ से हो रहा है हमारे पास? नॉलेज से हो रहा है, इंफॉर्मेशन से हो रहा है, हम लोग जो न्यू तरह के स्किल्स सीख रहे हैं उनसे हो रहा है। तो ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट Characteristics बन जाता है Knowledge Societies का या Information Societies का। हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है world summit on the information societies. दो वर्ल्ड समिट हमने ऑर्गेनाइज़ किए थे। जो पहला वर्ल्ड समिट था वो था जनेवा में, जिसकी डेट थी टेन, टेंथ दिसंबर 2003, और जो सेकंड समिट हुआ था वो ट्यूनेशिया में हुआ था, जो थी 2005 में। तो ये दो समिट्स हमने डेवलप किए, ऑर्गेनाइज़ किए थे यूनाइटेड नेशंस ने। यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के प्रपोजल पास करके एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया, वर्ल्ड समिट कराया, और वर्ल्ड समिट में हमने कुछ ऐसे Characteristics बिल्ड करने की कोशिश की है कि नॉलेज आज के टाइम में, जो आज का हमारा एरा है वो नॉलेज का है, जिसके पास जितनी अच्छी नॉलेज, जितनी ज़्यादा नॉलेज, वो उतनी ही ज़्यादा स्ट्रेंथ से काम कर सकता है। तो नॉलेज को अच्छे से प्रोसेस करने में, अच्छे से गैदर करने में, अच्छे से स्टोर करने के लिए जो भी हमारे पास टूल्स, टेक्निक्स, मेथड इस्तेमाल करने हैं, उसके लिए यूनाइटेड नेशन ने दो समिट्स कराए थे, जिसमें इन सारे पर्सपेक्टिव्स को हमने डिस्कस किया था। हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है knowledge societies. Okay, knowledge societies ऐसी सोसाइटीज़ जिनका पिलर, जैसे हमने Information Societies के बारे में देखा था। अच्छा, आप लोग थोड़ा सा क्लियर हो जाइए नॉलेज और इंफॉर्मेशन के बीच में। देखो, आप जब इंफॉर्मेशन को गैदर्ड करते हैं, ठीक है, अब आपने आपने कोई दस इन्फॉर्मेशन अपने पास स्टोर की है, उस स्टोर्ड इन्फॉर्मेशन को अगर आप प्रोसेस करते हैं, ठीक है, प्रोसेस करने का मतलब होता है कि आप उसको अपने यूज़ करने के लायक बनाएं, अपने यूटिलिटी के लिए उसको प्रोसेस करें, अपनी यूटिलिटी के अपनी यूटिलिटी के लिए, अपनी आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए उसको प्रोसेस करें, तो वो कन्वर्ट होती है नॉलेज में, ठीक है। आप बहुत सारी सूचनाएं इकट्ठा कर लीजिए हर जगह से, सभी जगह से, लेकिन वो सूचनाएं आप अपने काम में इस्तेमाल ना ला पाएँ तो वो आपके लिए नॉलेज नहीं बनेगी। इस, इसलिए इन्फॉर्मेशन को कन्वर्ट कर देना अपनी यूटिलिटी के लिए नॉलेज कहलाता है। तो अभी हमारा जो नेक्स्ट कंसेप्ट है नॉलेज, वो क्या है? ऐसी इन्फॉर्मेशन जो हमारे सोशल एस्पेक्ट, जो हमारे कल्चरल एस्पेक्ट, जो हमारे इकोनॉमिकल एस्पेक्ट, पॉलिटिकल एस्पेक्ट और हमारे पास जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हों, कॉलेज हो, उनके यूज़ में आ जाए। मतलब हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आई उसको हमने कल्चरली यूज़, यूज़ किया, अपने पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए यूज़ किया, अपने कल्चर, अपने सोशल बेनिफिट के लिए यूज़ किया। जो ऐसी सोसाइटीज़ को या ऐसी चीज़ों को जब हम लोग करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो सोसाइटी कन्वर्ट हो जाती है नॉलेज सोसाइटीज़ में, ठीक है। इसमें आपने डेफिनेशन, नीचे डेफिनेशंस दी गई हैं पेज नंबर 19 में नॉलेज सोसाइटीज़ की, आप यहाँ पे पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें क्लियर होंगी। Now characteristics of knowledge society, हमने कैरेक्टरिस्टिक्स देखा था Information सोसाइटीज़ का, जहाँ पे इंफॉर्मेशन बहुत बेसिक पर्पस या बेसिक चीज़ हुआ करती थी, और Knowledge Society में आएंगे तो हमारे पास नॉलेज बहुत ज़्यादा बेसिक पिलर्स हुआ करेंगे किसी भी सोसाइटीज़ को डेवलप करने में। जैसे इसमें पहला है open and timely access of information. हम आज इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए टाइम बाउंडेड नहीं रह चुके हैं, एरिया बाउंडेड नहीं रह चुके हैं या जोग्राफिकल बाउंडेड नहीं रह चुके हैं। आज कोई भी घटना किसी भी एरिया में होती है, किसी भी देश में होती है, किसी भी कॉन्टिनेंट में होती है, उसको हमारे तक पहुंचने में एक दो मिनट या फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स का ही टाइम लगता है, ठीक है। तो हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन आई या जो भी नॉलेज हमने एक्वायर की है उसके लिए हम लोग टाइम बाउंडेड नहीं है, जोग्राफिकल बाउंडेड नहीं है। हमारे पास नॉलेज या इंफॉर्मेशन गैदर्ड करने की कैपेसिटी बढ़ गई है। आज हम लोग अपने इस मोबाइल में, जिस मोबाइल को आपने अपने अपने हाथों में लिया है, जिस लैपटॉप में आप ये वीडियो देख रहे हैं, वो इतने ज़्यादा जाइंट स्टोरेज डिवाइसेस बन चुके हैं कि आप उसमें बहुत numerous of information, numerous of datas आप अपने पास स्टोर करके रख सकते हैं। नॉलेज बेस्ड इकनॉमी, ऐसी इकनॉमी जिसका पिलर क्या हो, नॉलेज हो या इंफॉर्मेशन हो। मतलब इकनॉमी को चलाने के लिए, ठीक है, या किसी भी देश की, किसी भी इंस्टीट्यूशन की, किसी भी पर्सन की इकनॉमी को चलाने के लिए जो उसका पिलर होना चाहिए वो अगर बनता है हमारा नॉलेज, तो हम लोग कहते हैं वो इकनॉमी या उस देश की इकनॉमी या उस पर्सन की इकनॉमी, उस इंस्टीट्यूशन की इकनॉमी किस पे बेस्ड है, नॉलेज पे बेस्ड है, ठीक है। जैसे पहले हम लोग के पास इकोनॉमिकल चीज़ें क्या होती थी, जब हम लोग एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ में हुआ करते तो हमारे पास लैंड, लेबर और कैपिटल, ठीक है। अगर जिसके पास जितनी लैंड हो, जिसके पास जितनी कैपिटल हो, जिसके पास जितनी वर्कर्स हों, लेबर्स हों, वो इकोनॉमी उस पर बेस्ड थी। मतलब हमारी एग्रीकल्चर इकोनॉमी किस पे बेस्ड है? लैंड लेबर कैपिटल में। इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ या इंडस्ट्रियल इकोनॉमी किस पे बेस्ड है? लैंड लेबर कैपिटल में। बट आज की इकोनॉमी जो मॉडर्न इकोनॉमी है वो बेस्ड है हमारी इंफॉर्मेशन पे। जिसके पास जितनी अच्छी इंफॉर्मेशन, जिसके पास जितनी अच्छी स्किल्स, नॉलेज, टैलेंट, वो उतने ही अच्छे से अपने आप को इकोनॉमिकली बेनिफिट ले सकता है या उसको दे सकता है। ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये हमारे कुछ मैंने टच बेसिक्स पिलर्स टच करने की कोशिश की है। हमारे जो Unit 1 था, uh, मैंने कोशिश की थी कि वीडियो नियर अबाउट ट्वेंटी मिनट्स के आसपास हो, मतलब ट्वेंटी मिनट्स में आपका एक यूनिट इस बुक का तैयार हो जाए। और मेरी जो कोशिश थी, आई थिंक मैं उसमें सक्सेसफुल हूँ। बट फिर भी आपके पास, आपके माइंड में अगर कोई भी डाउट हो इस चैप्टर्स के अलावा, आप प्लीज़ कमेंट करिए। कमेंट करने के बाद आप जो भी इंफॉर्मेशन जिस भी तरह से आप मांगेंगे, मैं कोशिश करूँगा आप लोग को वो चीज़ें प्रोवाइड कराने की। But I think I know कि मैंने इस चैप्टर के लगभग लगभग सभी एस्पेक्ट को आपको समझा है। देखिए, इस वीडियोस को बनाने का बेटा पर्पस ये है कि मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू दूँ चैप्टर्स का। नो डाउट आपको पढ़ना होगा, आपको इस चीज़ को अच्छे से, क्योंकि एग्ज़ाम में आपको राइटिंग करनी है, लिखना है। ऑब्वियसली लिखने के लिए आपको एक बेहतर इंफॉर्मेशन चाहिए, बहुत क्लियर नॉलेज चाहिए। तो मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है इस चैप्टर्स का, इन इस यूनिट का, बट आप इसको डिटेल्स में पढ़िए, क्योंकि मेरे मेरी इस वीडियो देखने के बाद आपको हो सकता है कि पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, या जो बच्चे IGNOU के काउंसलर्स के लिए क्लासेस में अभी रेगुलर नहीं जा पा रहे हैं या सैटरडे संडे को भी टाइम नहीं हो पा रहा है उनके पास, तो वो इस घर पे बैठे बैठे इन ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स की वीडियोस या ट्वेंटी फाइव मिनट्स, थर्टी मिनट्स की मेरी इन वीडियोस को अगर देख लें और उसके बाद इन चैप्टर्स को पढ़ें, तो मेरे ख्याल से उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। मेरा बस यही पर्पस है इन यूट्यूब वीडियोज़ के बनाने का। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ अपने सजेशन ज़रूर मुझे फॉरवर्ड करिएगा, अपना फीडबैक मुझे ज़रूर कमेंट्स में दीजिएगा, और मैं और क्या बेहतर कर सकता हूँ इस आपके लिए वो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you friends, please like करिएगा, शेयर करिएगा, और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो भी इस तरह के कोर्सेज़ में इन्वॉल्व हैं उनको प्लीज़ ज़रूर ये वीडियो शेयर करिएगा। Thank you.